आज गुरु वार है साई जी का वार है सध्धा से तुम ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है आज गुरु वार है साई जी का वार है सध्धा से जो ध्यान लगाए उसका बेडा पार है आज गुरुवार है हो शिर्डी का ही साई बाबा सबका पालन हारा है हो शिर्डी का ही साई बाबा सबका पालन हारा है जिनका जग में कोई नहीं है उनका है ये सहारा जिनका जग में कोई नहीं है उनका है ये सहारा आज गुरुवार है साई जी का वार है स्रथा से तुम ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है आज गुरुवार है साई जी का वार है शत्ता से जो ध्यान लगाए उसका बेडा पार है आज गुरुवार है तीन लोग का दाता है ये बाबा अनकर यामी है बाबा अनकर यामी है बोला भाला साई हमारा तीन लोग का स्वामी आज गुरुवार है साई जी का वार है सत्ता से तुम ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है आज गुरुवार है साई जी का वार है सत्ता से जो जान लगाए उसका वेडा पार है आज गुरुवार है स्रधा और सबूरी लेके द्वारे जो भी आया है द्वारे जो भी आया है बिन मांगेगी सब कुछ उसने साई नात से पाया आज गुरुवार है साई जी का वार है सत्ता से तुम ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है आज गुरुवार है साई जी का वार है शत्ता से जो ध्यान लगाए उसका बेडा पार है आज गुरुवार है अपने दर पे सब को बुलाए भेजे सब को बुलावारे बेजे सब को बुलावा अपने दर पे सब को बुलाए भेजे सब को बुलावारे सोने के सिहासन पे बैठे साई बाबा आज गुरुवार है साई जी का वार है शत्ता से तुम ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है आज गुरुवार है साई जी का वार है शत्ता से जो ध्यान लगा लो उनका बेडा पार है अज गुरुवार है साई जी का वार है शत्ता से जो ध्यान लगा उसका बेडा पार है मेरा आप की क्रिपा से सब काम हो रहा है करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रिपा से पत्वार के बिना ही मेरी नाम चल रही है हैरान है जमाना मन्जिल भी मिल रही है करता नहीं मेरी नाम चल रही है हैरान है जमाना मन्जिल भी मिल रही है करता नहीं में कुछ भी मेरा काम हो रहा है करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रिपा से कोई नहीं था मेरा धिरता था मारा मारा बे आसरे को बाबा तुमने दिया सहारा कोई नहीं था मेरा धिरता था मारा मारा बे आसरे को बाबा तुमने दिया सहारा तेरा करम ये मुझ पर सर्याम हो रहा है करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रिपा से तुम साथ हो जो मेरे किस चीज की कमी है किस और चीज की अब परवाह ही नहीं है तुम साथ हो जो मेरे किस चीज की कमी है किस और चीज की अब परवाह ही नहीं है तिरे साथ ये गुलाम अब गुलफाम हो रहा है करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है मेरा आप की क्रिपां से मिट्टी मैं घुल रहा था तुमने बनाया हीरा चमका दी मेरी किसमत चारों तरप सवेरा मिट्टी मैं घुल रहा था तुमने बनाया हीरा चमका दी मेरी किसमत चारों तरप सवेरा जीने की आसना थी तेरी बंदगी से पहले करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है करते हो साई तुम तो मेरा नाम हो रहा है मेरा आपकी क्रिपासे ओ शिर्णी वाले बिरज के तुम हो रगुनन्दन अवद के रामा रगुनन्दन तिये तुम शिर्णी में दर्शन हो साई हो शिर्णी वाले सद्गुर तुम हो मात पिता हो तुम ही सखा बंदो भाई मेरे साई राम सद्गुर तुम हो मात पिता हो तुम ही सखा बंदो भाई शर्ण दो शिर्णी में मुझको शर्ण मेरे ना है मुझको अब गुजारू में ये ही जीवन हो साई हो शिरड़ी वाले विरज के तुम हो रगुनन्दन अवद के रामा रगुनन्दन दिये तुम शिरड़ी में धर्शन हो साई हो शिरड़ी वाले एक अभागा मैं दुखियारा मांगू मैं तुझ से सहारा मेरे साई राम एक अभागा मैं दुखियारा मांगू मैं तुझ से सहारा सकती दो अब बामा मुझको अबला जग समझे रे मुझको बाबा तुम ही हो मेरे किशन हो साई हो शिरड़ी वाले विरज के तुम हो रगुनन्दन अवद के रामा रगुनन्दन दिये तुम शिरड़ी में धर्शन हो साई हो शिरड़ी वाले स्रेता में तुमने तारी अहिल ल्या द्वापर में कुबजा को तारा हो मेरे साई राम पेता में तुमने तारी अहिल ल्या द्वापर में कुबजा को तारा बने हो कभी धन उर धर तुम तक्र धर मुरली धर हो तुम तुम ये शोदा के त्यारे नन्दन हो साई हो शिरड़ी वाले बिरज के तुम हो रगनन्दन अवद के रामा रगनन्दन दिये तुम शिरड़ी में धर्शन हो साई हो शिरड़ी वाले बिरज के तुम हो रगनन्दन अवद के रामा रगनन्दन दिये तुम शिरड़ी में धर्शन हो साई हो शिरड़ी वाले खोट मन में आई और मुख में साई फिर मंदिर में जाने से क्या फाइदा मैल मन का न धोया बदन धोलिया फिर गन्दा न हाटे से क्या फाइदा खोट मन में आई और मुख में साई मन में मूरत साई की उतारी नहीं है सबसे बड़ा तो अज्यानी वही मन में मूरत साई की उतारी नहीं है सबसे बड़ा तो अज्यानी वही धन दौलत पे तू क्यों गुमाने करे जब संग में न जाए तो क्या फाइदा खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई तू हर पल साई के गुण गाता मगर व्यर्त है मन से साई न ध्याए अगर ना माने पिता मा का कहना जो तू फिर साई भजन से पै क्या फाइदा खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई उपदेश तो अच्छे तू लेता फिरे और करता करम तू सदा ही बुरे पहले खुद पे करो तूम अमल बाद में ग्यान दूजों को देने से क्या फाइदा खोट मन में आई और मुख में साई फिर मंदिर में जाने से क्या फाइदा मैल मन का न धोया बदन धोलिया फिर गंदा न हाने से क्या फाइदा खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई खोट मन में आई और मुख में साई